Hello students, RCI education hub में आपका स्वागत है। प्रिय विद्यार्थियों, मैं आज आपको RCI school का जो अपना ऐप है RCI Bansur Alwar, उसके बारे में महत्वपूर्ण जानकारी जानकारी देने जा रहा हूँ, जिसको आपको ध्यान से समझना है, जिसकी सहायता से आप अपने मोबाइल में, आईफोन में, लैपटॉप में और टैबलेट में इस ऐप को अच्छी तरीके से चला सकते हो और अपनी ऑनलाइन स्टडी को आगे जारी रख सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको प्ले स्टोर में ऐप डाउनलोड करने के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो आप सबसे पहले अपने मोबाइल में प्ले स्टोर में जाएंगे, वहाँ पर RCI Bansur Alwar ऐप आप सर्च करोगे। इस तरीके से आपको स्क्रीन पर RCI Bansur Alwar ऐप आ जाएगा। इस पे आप क्लिक करोगे तो ये ऐप आपको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल होने के बाद में आपको इसको ओपन करना है। जैसे ही ओपन करोगे आप तो इसमें आपको अपने ऐप पर रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर वो आपको डालने हैं। यदि किसी स्टूडेंट को अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पता नहीं है तो वो स्कूल के ऑफिस में अपने ऐप के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पता कर सकते हैं। अब आप इसको कैसे ओपन करोगे उसके बारे में समझिए। सबसे पहले आप अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालना है, जैसे मैं डालने जा रहा हूँ six three double seven eight seven one two double one. ये मोबाइल नंबर मैंने इसमें फीड कर दिए हैं। अब कंटिन्यू पर आप क्लिक करोगे तो इसमें आपके ओटीपी आएंगे। ओटीपी आपको चार अंकों में होंगे, इनको आप फीड करोगे और वेरीफाई पे क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद में आपको इस तरह की स्क्रीन अपने मोबाइल पर दिखाई देगी, जिसमें नीचे की साइड में चार ऑप्शन आपको मिलेंगे। उसमें से आपको बेस पर क्लिक करना है। बेस पर क्लिक करने के बाद में आपकी जो भी क्लास होगी, हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम की, वो क्लास आपको दिखाई देगी। उस क्लास पर आप क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद में आपको स्क्रीन पर सबसे ऊपर अपनी क्लास और फिर नीचे आपका मीडियम लिखा होगा। उसके जस्ट नीचे एक लाइन में बहुत सारे ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। उसमें आपको सबसे लास्ट ऑप्शन स्टडी मटेरियल सबसे पहले खोलना है, क्योंकि स्टडी मटेरियल में आपको आपके सब्जेक्ट टीचर द्वारा पढ़ाए गए नोट्स की पीडीएफ फाइल आपको मिलेगी।
सभी टीचर पीडीएफ फाइल ही भेजेंगे तो मोस्टली आपको पीडीएफ फाइल मिलेगी। हो सकता है किसी दिन आपको इमेज मिल जाए, पर वो इसी में मिलेगी आपको। जैसे मैंने यहाँ पर ये ओपन किया, ये आपको एक पेज दिखाई दे रहा है। इस तरह का पेज आप अपने सब्जेक्ट टीचर द्वारा भेजे गए मैटर में देखोगे। उस पेज को आप अपने जिस सब्जेक्ट का है उस नोटबुक में आप नोट करोगे। उसके बाद में आप इसी लाइन में इस मैटर को समझने के लिए आप वीडियो पे क्लिक करोगे तो उस मैटर का वीडियो आपको दिखाई देगा। उस वीडियो को आप जैसे ही क्लिक करोगे वो वीडियो आपका ओपन हो जाएगा और उस वीडियो का लिंक से आप यूट्यूब पर भी उसको देख सकते हो। इस तरीके से आपका ये वीडियो चल जाएगा और आप इसको आराम से एक बार दो बार देखकर पूरा मैटर समझ सकते हो। फिर भी कोई दिक्कत आए आपको तो उसके लिए आप, जैसे मैंने इसको बैक करके चैट के ऑप्शन पर जाकर आप इस तरीके से आप इसमें कोई अपना क्वेश्चन कि सर मेरे को ये लाइन समझ में नहीं आ रही है, या पर्टिकुलर आपकी दो तीन लाइन है या आपका कोई मैटर है, तो उसका आप यहाँ क्लिक करके इमेज फ़ोटो खींचकर उसको आप वापस इसमें भेज सकते हो। इसके बाद आपको अपने सब्जेक्ट से संबंधित कुछ असाइनमेंट मतलब होमवर्क आपको मिलेगा। उस होमवर्क को आपको किस तरह से देखना है और उस होमवर्क का वापस रिटर्न जवाब मतलब आपको उसका सॉल्यूशन करके उसके आंसर करके किस तरह से भेजना है वो आपको समझना है। आप असाइनमेंट पर जैसे ही क्लिक करोगे तो देख लीजिए इसमें आपको दो तरह की चीज़ें दिखाई देगी, एक तो पेंडिंग और एक सबमिटेड। तो जैसे मैंने आपको पेंडिंग पे क्लिक किया, पेंडिंग का मतलब है ये असाइनमेंट आपके टीचर द्वारा भेजा जा चुका है। अब आपको इस असाइनमेंट मतलब होमवर्क को करके वापस भेजना है। तो सबसे पहले आप इसको देखोगे, ये अपन ने ओपन किया, इसमें कोई इमेज आपको भेजी गई है, ये इसको आप डाउनलोड कर लोगे। इस निशान पे क्लिक करते हैं ये डाउनलोड हो जाएगी। ये यहाँ पर अपन ने देख ली है। इसमें कुछ क्वेश्चन, जैसे तीन क्वेश्चन लिखे हुए हैं, इनके आंसर आप अपनी जो होमवर्क की कॉपी है उसमें सॉल्व करोगे। सॉल्व करने के बाद में आप इसमें ऐड आंसर यहाँ पर क्लिक करोगे और आप इसमें इमेज पर क्लिक करने के बाद में या तो आप तुरंत फ़ोटो खींच लो इस कैमरे से, या फिर आपने अगर पहले से फ़ोटो खींचकर अपने मोबाइल में रख रखा है तो वो भी आपका यहाँ पर आ जाएगा। उसको आप जैसे क्लिक करोगे वो आपको यहाँ से टिक करके डन हो जाएगी इस तरीके से। क्लियर। अब आपको इसमें विशेष क्या ध्यान रखना है, जो आपका होमवर्क है उस होमवर्क में आपको उस होमवर्क में आपको ये डेट दिखाई देगी। इस डेट और टाइम, इसका विशेष ध्यान रखना है। इस डेट और टाइम में आपको क्या ध्यान रखना है कि इस डेट और टाइम से पहले, जैसे दिखा हुआ है सात अक्टूबर 2020 ग्यारह बजकर इकतीस मिनट सुबह का टाइम है, तो इस टाइम से पहले पहले आपको वो सबमिट करना है। तो आपको जो असाइन मिलेगा, असाइनमेंट मिलेगा, उसमें टीचर के द्वारा आपको अभी पंद्रह दिन तक, लगभग तीन दिन का आपको समय मिलेगा। फिर जब आप इसको सही तरीके से चलाना सीख जाओगे तो आपको एक दिन या दो दिन का समय इसमें मिलेगा। तो इस तरह इस असाइनमेंट को आपको भेजना है और इस पे आपको सबमिट कर देना है। इस तरह से आप इसको सबमिट करते ही आप में लिखा आ जाएगा असाइनमेंट सबमिटेड। अब इसमें देखो ये आपका यहाँ पर क्या लिखा आ गया, सबमिटेड लिखा आ गया। इस तरह से आपको ये असाइनमेंट पूरा करना है। फिर भी आपको कोई दिक्कत हो तो आप मोबाइल नंबर बता रहा हूँ स्कूल ऑफिस के, उन पर संपर्क करके अपनी कोई भी डाउट है वो क्लियर कर सकते हो ऐप से संबंधित। नंबर नोट कीजिए आप, nine double zero one four double five eight eight one. Repeat कर रहा हूँ, nine double zero one four double five double eight one. Clear. इसके अलावा आपको विशेष ध्यान रखना है, अपना जो ऑनलाइन क्लास का टाइम टेबल है वह भी आपको ऐप में मिलेगा, वो आपको अनाउंसमेंट जो है उसमें आपको मिल जाएगा। क्लियर। और आपको विशेष ध्यान ये रखना है कि जो टाइम आपको मिलेगा प्रत्येक सब्जेक्ट का टाइम टेबल के अनुसार, उस टाइम में आपको अपना स्टडी मटेरियल नोट करना है, वीडियो आपको देखना है, और हो सके तो अपना जो होमवर्क है, जैसे आज आपने किया उसका होमवर्क आपको तीन दिन बाद वापस भेजना है, तो आप कोशिश करो कि उस आंसर की जो इमेज है आपको असाइनमेंट में भेजनी है, उसको आप उसी सब्जेक्ट के पीरियड में भेजें ताकि वही टीचर उसको आराम से देख सके, कोई गलती हो तो आपको वापस भेज सके। इसका आपको विशेष ध्यान रखना है। टाइम टेबल के अनुसार ही आपको ऑनलाइन क्लास के सारे वर्क, चाहे वो आपका स्टडी मटेरियल हो, वीडियो हो या होमवर्क, सभी पूरे करने हैं। फिर भी कोई दिक्कत हो तो मैंने जो नंबर बताए हैं उस पर आप कांटेक्ट कर सकते हो।